सेही परी दुईतिय दिन संध्यार मध्य बाउशर दुईतिय गंठीटी फाटी कला। तुरुतिय दिन मध्य सेही समयरे तुरुतिय गंठीटी फाटी कला। एपरी भावरे सातो दिन अरे सातो टी गंठी फाटी कला। धुन्धो करी, द्वादोस स्कंध भागवत स्रवण करी, पवित्र होई जिवा फळरे प्रेतो जोनिरु मुक्त होई कला। वो दिव्य रूप धारण करी समस्तंक सम्मुखरे प्रकट हेला। ताहर मेघ समान, शामल शरीर पितामबर और तुलसी मालारे शुषवित होई था तार शिरररे मनोहर मुकुट तथा कर्णरे कमनिय कुंडल जलसुठाए। से तुरंत निजसान भाई गोकर्णन कु प्रणाम करी कहिला। भाई, तुम्हे गुरुपा करी मते प्रेतो जोनिर जातनारु मुक्त करी दना। एही प्रेतो पिडा नाशकारी श्री मत भागवत खथा सतरे धन्य। एवम्म। श्री कुष्ण चंद्रंक धाम प्राक्ति कराउतिवा एही भागवतर सप्ताह परायान मध्य धन्य। जेते बले भागवत सप्ताह श्रबन र जोगु आसी जाये सेते बले पापो माने। एथर भागवतर कथा आमकु अभिरंबे धन्सकरी दव भावी भयरे थरी उठन्ती। अग्नी जय परी कंचा सुखिला छोट वडर सबु प्रकार काठको जाली दिये। एही भागवतर सप्ताह श्रबन सेही परी मन बचन औकरमदबरा करा जै थिवा नुआ पुरुना छोट वडर सकल प्रकार पाप भश्म करी दिये। तार जन्म ब्रुथा बली जाना। अनित्य शरीर प्रतियासक्त होई मनुष्यता को हुरुष्ट प्रुष्ट वड़वान करी दिये पारे। तथा पी से जदी श्रीमद भागवत कथा नो सुनिला तेबे एही शरीररु की लाभवा मिलीव। अस्ति ही एही शरीरर आधार स्तम्भ। एहा स्नायू ओ नाडिरुपी रज्जुरे बंधा होई छी। एबम उपरे मांस ओ रक्त लेपदे। ए सबकु चमड आरे घुडाई दिया जाई छी। किन्तु एहा मला मुत्रर भांडा होई थी बारु। एहार प्रत्यक अंगरु दुर्गंध भारु छी। ब शरीर सर्वदा कोनोसी ना कोनोसी कामनारे आतुर रहे। एहा केवेवी त्रुप्त हुए नाही। एभली शरीर धरी बंची रहिबाबी एक प्रकार भार तुल्य। एहार प्रत्यक अंसरे दोशो पुर्ण होई रहिछी। एबम नस्ट होई जिवाकु एहाकु गोटी एक खणवी लागी नाही। शेशरे जदी एहाकु पोती दिया जाए तेबे एथिरू किट जन्म होई जामती। जदी एहाकु कोनोसी पसु खाई दिये तेबे एहा तारो विष्ठारे परनत होई जाए। एबम एहाको अग्मीरे जाली जले एहा पाउसरे परनत होई जाए। एहारो एपरी तिनी प्रकार गती हुए बुलीकु खाजाए। शरीर एपरी बिनाश शिला होई थिले मध्य। एहा द्वारा सास्वत पद मध्य। मिली जाए। मनुष्य एपरी उत्तम फळप्राक्ति पाईं जत्न शिला नहुची काईं की सकाले रंधा होई थिबा अन् स्थ नुफ्ट होई जाए। शे परी अनित्य अन्नर रसरे पुष्ट होई थिबा एही शरीर की परीबा नित्य होई परीब। इहा लोकरे भागबत सक्ता हश्रवन कले अथी सिक्र भगबत प्राक्ति होई जाई पारे। तेनु सकल प्रकार दोशो निब्रति निमानते ए ये बला नाशो हेवा निमनते ही जन्म होई थान्ती। जेउं भागवत श्रबन र प्रभाबरे निर्जिव तथा सुखिला बाउंसर गंठी मध्य फाटी जाए। तहा कुश्रबन कले चित्तर गंठी खुली जिवा क्येउं बड़ कथा अबा। भागवत सब्तह श्रबन कले मनुष्यर खुरदय अरे पडिथिवा गंठी खुली जाए। तहार समस्त संसय तुटी जाए। एबं सकल कर्म खिल्ण होई जाए। एही भागवत कथा रुपक तिर्थ संसार अर कल्मश धुई देवारे अत्यन्त दख्य। बिद्ध्वान मान भागवत कथा जेते बले हुर्दय अरे स्थानो पाई जाए। शेते बले मनुष्यर मुख्य। फुई जिवा निश्चीत बोली बुछी वाकु हैवा। धुन्धुकारी एपरी कहु कहु हुँ। हटा ता पाईं बयकुन्थरु आसि थिवा। गोटिये बीमान उल्हाई पडिला थिरे बोई कुण्ठ बासी पार्षद माने मद्ध्य आसितांत। आपन माने एका बेलके बहु संख्यको बिमान नेई आसिले नाहीं काहीं की। मो देखिबारे एठारे समस्ते समान भाबरे भगबत कथा सुनीले। अथच फड़ो मिलिदा बेलकु एपरी प्रभेद घटिला की परी। आपन माने एहार कारण बुझाई दियोंत। भगबानन कर सेभगमाने कोहिले। हे मानद श्रबण भेद ही एही फळ भेदर कारण। एक था ठीक जे समस्ते समान रुपे श्रबण कले। किन्तु सेमाने धुन्दु कारिंक परी भगबत कथा कु मनन करी नहानती। एई थी पाईं समस्ते एका साथिरे श्रबण करी थिले मध्य फळरे प्रभेद रही कला। प्रेत शात दिन पर्जन्त उपवाश रहे भगबत प्रभचन श्रबण करी थिला। तथा सुनी थिवा विशय कु स्थीर चिप्तरे बहु मनन निदि ध्यासन मध्य करी थिला। जेउं ग्यान दुड़ हुए नहीं तहा व्यर्थ हुई जाए। ता छरात मन जुग न देले। श्रबण र संदेहरे रखिले मंत्र र एबं चिप्त चांचल्य रही थिले। जपर मध्य कोण सी फळा मिले नहीं। वईश्नब हीन देश अपात्र को दिया जाइतिवा श्राध्ध भजन आश्रत्रिय को दिया जाइतिवा दान एबं आचार हीन कुल एशबु नस्ट बानिस्फळ होई जाए। गुरु बाक्क्योरे विश्वास निजा भितरे दयन्य भाब मनर दोशदुर्बलता उपरे विजय एबं चित्त रोयकार्ग्रता इत्यादी न्यम पालन करी। जदी भगबत कथा श्राबन करा जाए तेवे श्राबनर जथार्थ फला मिली थाए। जदी एही श्रोता माने एपरी भाबरे पुनर बार श्रीमद भगबत कथा श्राबन करीवे। तेवे ए समस्तनकु निश्चय भईकुन्थ प्राप्ति हेव। हे गुकर्ण महाशय आपननकुत भगबान स्वयम मासी तांक गोलोक धामकु नहीं चिवे। एपरी कही सही हरी पास्षद माने हरी किर्टन करी करी विमान ने वयकुन्थ धामकु चाली कले। श्राबन मासरे गोकर्ण पुनिथरे सही परी सप्तहक्त्रमरे भगबत चच्चा कले। एबंब सही श्रोता माने तहा सुनी दे। हे नारद भागवत कोथा समाप्त हेव हो जहा हेला सुन अनेक विमान सहित भक्त गणंक मेलरे स्वयम भागवान सेठारे आभिर भूत होई कले चतुर दिगरु खूब जोर्रे जय जय कारो और नमसकार धनिमान भेवाकु लागिला भगवान स्वयम आनन्दीत होई निजर पांच जन्य संख वजाईले एबं गोकर्णं को आलिंगन करी ठेक निजपरी करी देले से खनक मध्धरे अन्य समस्त सुरतांकु मध्य मेगा समान शाम बर्ण करी देई पाट पितांबर तथा किरिट और कुंडल आदिरे बिभूशित करी देदे से ही ग्लामरे कुकुर व चांडाल पर्जन्त जेते सबु जीब थिले समस्तंकु गोकर्णंक करुपारू बिमान मानंकरे चड़ाई दिया गला एबं जे उठीकी जोगी जन जाई छन्ती से मानंकु से ही भगबद धाम कु पठाई दिया गला एपली भावरे भक्त बत्सल भगबान श्रीकृष्ण भगबत चर्च श्रमनरे प्रसंद्न होई गोकर्णंक कु साथिरे धरी गोपाल बालक मानंकर प्रिया गोलो क धामकु चाली करे पुर्व कालरी पजोध्य बासी माने जे परी भगबान श्रीरामंक को सहीत साकेत धामकु जाई थिले बर्तमान श्रोता माने सेही परी भगबान श्रीकृष्णंक को सहीत जोगी दुरलभ गोलो को धामकु चाली कले जेउं धामकु शुर्ज, चंद्र और सिध्ध माने मद्ध कदापी जाई परंति नहीं स्रीमद भगबत श्रोबन करी थिवरू श्रोता माने सेथा कु चाली जाई परी ले सनकादी कहिले, हे नारद सब्ता हो जग्यरे भगबत कथा श्रोबन कले, जेउं उज्जोल फळ संचित हुए से विशारे मुँ आपणंकु काण कहिपी अहे, जेउं माने निजो कर्ण पुठरे गो कर्णंक भगबत कथा मृतर गोटिय अख्षर मध्य पानो करी थिले, से माने मध्य आउ मात्रु गर्भको आसिले नहीं